बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome back my YouTube channel ShamimStichingIdeas। तो व्यूवर्स कैसे हैं आप सब? तो व्यूवर्स वीडियो को सबसे पहले तो लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही खूबसूरत सा Truozr design लेकर आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो लास्ट तक वॉच कीजिएगा क्योंकि बहुत ही खूबसूरत Truozr आज हम रेडी करने वाले हैं। तो व्यूवर्स मैंने फ्यूज़ पेपर लिया है जो मैंने अपने Truozr के पाइंचे पर पेस्ट कर लिया है। तकरीबन साढ़े छः इंच के करीब ये चौड़ाई है। आप सात इंच लीजिएगा और लेंथ आप अपनी पाइंचे के हिसाब से रख लीजिएगा। तो इस तरीके से मैंने एक स्केल की मदद से स्केल के जितना ही चौड़ाई हमें चाहिए इन लाइंस ड्रॉ करने में, तो हमने इसकी लाइंस को वन बाय वन ड्रॉ करते हुए जाना है। तो कुछ इस तरीके से जो जैसे मैं आपके सामने कर रही हूँ। तो ये हमें नोक पर पहले कट लगाना है ताकि हमारी ये नोक्स खूबसूरत सी बन जाएं, तो ही हम ऊपर की साइड कट लगाना शुरू करेंगे। तो मैंने ये ग्लू स्टिक ली है, तो तकरीबन हमारे ये कट्स कंप्लीट हैं। आप चाहें तो यू एच यू भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ग्लू स्टिक भी इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहें तो ग्लू भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने लास्ट में ग्लू भी यूज़ किया है। तो ये ग्लू स्टिक से अब हम इसको हल्का हल्का सा लगाकर इस तरीके से मोड़कर प्रेस करते हुए जाएंगे। वन बाय वन हमें इसको फोल्ड करते हुए अच्छे से नोक बनाते हुए फोल्ड करना है। और सबसे बेस्ट तरीका ये है कि आप आयरन को हल्का सा गर्म करें और पास ही रख लें। जैसे ग्लू स्टिक लगाएं ऊपर हल्की हल्की सी आयरन करते हुए जाएं। अभी मैं आपको आयरन करके बताऊंगी। ये देखें कितनी खूबसूरत हमारी ये नोक रेडी हुई हैं। तो इसको या तो किसी चीज़ से दबा दें तो या फिर आयरन करते हुए जाएं। मैंने आयरन किया बहुत ही जल्दी और बहुत ही खूबसूरत। ये देखें इस तरीके से ऊपर ऊपर आपने हल्का हल्का आयरन करते हुए जाना है। तो बाकी भी इसी तरीके से हम रेडी कर लेंगे। तो ये हमारी कंप्लीट हुई। तो ये देखें हमारी जो सारी नोक्स हैं कंप्लीट हुई। अब हम इस पर टिक एंड क्रॉस का निशान लगाएंगे। जो टिक होंगी वो हमें नहीं कट करना है और जो क्रॉस होंगी वो हमें बॉक्सेस कट करते हुए जाना है। ये देखें इस तरीके से अगर आप निशान मार्क कर लेंगे तो बिल्कुल भी आपके Truozr में कभी भी गलती नहीं होगी। तो ये देखें और बड़े ही एहतियात से हमें हल्का हल्का नोक से कट लगाना है ताकि ये हमारा ज़्यादा ना कट जाए। ठीक है, इस तरीके से हमें यू एच यू लगाकर गम स्टिक यू एच यू या फिर ग्लू लगाने के बाद फिर इसको अच्छे से फोल्ड करना है और ऊपर ऊपर प्रेस करते हुए जाना है। प्रेस हमें हल्का ही रखना है, बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं करना है। तो इस तरीके से हमने हल्का हल्का इसको फोल्ड करते हुए ऊपर से प्रेस करते हुए जाना है। तो बहुत खूबसूरत और नीट डिज़ाइन आपका रेडी होगा। तो बाकी भी हम इस तरीके से कट कर लेंगे। जहाँ पर हमने क्रॉस मार्क किया है उसी को हमने कट करना है। जो हमने राइट का मार्क लगाया है तो उसको हमने बिल्कुल भी कट नहीं करना। तो इस तरीके से देखें हमने सारे बॉक्सेस कंप्लीट कर लेने हैं। बॉक्सेस कंप्लीट करने के बाद नेक्स्ट प्रोसीजर मैं आपको बताऊंगी। आपने वीडियो लास्ट तक वॉच करनी है। तो ये देखें इस तरीके से हमने बॉक्सेस को फोल्ड करना है और प्रेस कर देना है। प्रेस करने के बाद ये कहीं भी नहीं जाने वाले बॉक्सेस हमारे, या फिर हमारा जो कपड़ा हमने फोल्ड किया है बिल्कुल भी उठेगा नहीं, तो दब जाएगा। तो लीजिए हमारे बॉक्सेस कंप्लीट हुए। वो जो येलो में रखा था मैंने इसके नीचे कपड़ा, वो मेरी शर्ट थी, वो प्रिंटेड थी, तो मुझे अच्छा नहीं नहीं लगा तो मैंने ये सिंपल लिया। ये भी मेरी शर्ट में कलर था, आप चाहें तो ऑर्गेन्जा का फैब्रिक भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे कॉटन फैब्रिक ही लिया है और वो भी सिंपल। तो मैं इसके ऊपर पेस्ट करूँगी। तो ये पहले मैंने तकरीबन लेंथ ली है इसकी साढ़े छः इंच के करीब। तो अब मैंने जो कपड़ा लिया है उसकी लेंथ मुझे इससे तकरीबन डेढ़ इंच के करीब लंबी रखनी है, चौड़ाई में ज़्यादा रखनी है, क्योंकि हमने नीचे की साइड से फोल्ड करना है। जहाँ पर हमारे कट बने हैं वहाँ पर हमने इसको पेस्ट करना है और ऊपर की साइड से भी हमने फोल्ड करना था, तो इसीलिए ये मैंने ग्लू लिया है। तो मैं यही आपको बता रही थी कि आप यू एच यू भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यू एच यू का ये है कि फिर बाद में आप उस पर सिलाई लगाएंगे तो आपको मुश्किल हो सकती है, लेकिन ग्लू से या स्टिक से जब हम लगाकर पेस्ट करते हैं कपड़े को तो ज़्यादा मोटा भी नहीं होता कपड़ा और इजीली स्टिच हो जाता है। तो देखें इस तरीके से हमें नोक को बचाते हुए इस कपड़े को ऊपर प्रेस कर देना है। मैंने ये कपड़ा नीचे की साइड से पहले ही फोल्ड कर लिया था, तो ऊपर से मैंने इस पर प्रेस कर दिया है। प्रेस की मदद से ये बहुत ही अच्छे से इसके साथ चिपक जाएगा और इधर उधर हिलेगा भी नहीं बिल्कुल भी, और हम आराम से इसके ऊपर स्टिच कर सकेंगे। बॉक्सेस के ऊपर ऊपर हमें स्टिच करना है, तो पहले हम इसको प्रेस कर लेते हैं, फिर साइडों से जो एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा हमारा उसको कट करेंगे। अब फिर इधर प्रेस करेंगे हम इसको अच्छे से और साइडों से कट कर देंगे। ये देखिए मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर दिया है। अब फिर से हम इसको प्रेस करेंगे ताकि और ज़्यादा फिनिशिंग आ जाए, फिर हम इसके ऊपर स्टिच करें। आप भी अच्छे से पहले इसको फ्रंट साइड से भी प्रेस कीजिएगा, फिर ऊपर स्टिच कीजिएगा ताकि बहुत ही अच्छे से सफाई आए हमारे स्टिच में। तो ये देखें स्टार्ट कर दिया है मैंने स्टिच करना।
तो व्यूवर्स, हमें स्टिच करते हुए धागे को बिल्कुल भी कट नहीं करना है। इसी तरीके से स्ट्रेट लाइन को लेकर जाते जाना है। जिस साइड भी हमें सही लगे, हमें इजी हो, हम उसी साइड से स्टिच करते हुए जाएंगे इसको। और हमें बार बार धागे को कट करना नहीं है, एक ही सिलाई में हम इसको कंप्लीट करेंगे। ज़रूरत अगर पड़ जाए तो फिर आप बेशक कट कर लें, लेकिन हम बाकी इसी तरीके से कंप्लीट करते हुए जाएंगे। तो हमारा ये Truozr Design बहुत ही खूबसूरत यूनिक डिज़ाइन रेडी हुआ है। तो ये देखें, बड़ी एहतियात से हमें बिल्कुल किनारे किनारे पर सिलाई लगानी है। कॉर्नर हमें अच्छे से बनाने हैं, इसकी नोक अच्छे से बनानी है स्टिच करते हुए। ये देखें, तो व्यूवर्स, अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखा करें और दुआओं में मुझे भी याद रखा करें। तो ये देखें, हम स्टिच करते हुए जा रहे हैं तो हमारा स्टिच कितना खूबसूरत और रेडी हो रहा है, यूनिक। ये देखें व्यूवर्स, बहुत ही खूबसूरत सा हमारा स्टिच कंप्लीट होने को जा रहा है। अब थोड़ा सा उस साइड से हमारा डिज़ाइन रेडी है और इस साइड से अभी बाकी हैं सिलाइयाँ लगाना, तो हम उसे भी कंप्लीट कर लेंगे। ये देखें, तकरीबन हमारा कंप्लीट होने वाला है डिज़ाइन। तो व्यूवर्स, अगर ये देखें हमारा डिज़ाइन बनकर रेडी है। यहाँ से बेशक आप तुरपाई करें या सिलाई लगा लें। अब हम इस पर मोती अटैच करेंगे। नोक के दरमियान में हमें एक एक मोती अटैच करना है। तो ये देखें, तो व्यूवर्स कमेंट में आपने लाजमी बताना है कि आज का डिज़ाइन आपको कैसा लगा। तो मैंने इस पर बहुत मेहनत की है, तो व्यूवर्स आप भी इसको रेडी कर सकते हैं। थोड़ी मेहनत होगी लेकिन बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन रेडी हो जाएगा। तो आप बॉक्सेस को इस तरीके से भी छोड़ सकते हैं, कपड़ा नहीं अटैच करना चाहते, लेकिन कपड़ा अटैच करना ही करने से ही खूबसूरत लग रहा है। तो देखें हमारा ये डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरत और यूनिक रेडी है। तो अपनी बहन को दुआओं में लाजमी याद रखा करें और अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखा करें। तो यहाँ से हम इसको फ़िटिंग का सिलाई लगाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अपनी बहन को दुआ में याद रखा करें। तो देखें बहुत ही खूबसूरत हमारा Truozr design बनकर रेडी है। ये हमारा दूसरा पाइचा है। तो अभी उस पर हम लोग मोती कंप्लीट करेंगे, तो बाद में ही फिटिंग करेंगे। तो अपनी बहन को दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।